So hi guys and welcome to Transit Tech. तो friends, आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी सेटअप के बारे में बताने जा रहा हूं जिसे अप्लाई करने के बाद आपका जो स्मार्टफोन है वो पुराने क्लासिक जो नोकिया या फिर सोनी एरिक्सन वगैरह के जो फोन्स थे उनके जैसा लुक देने लगेगा। तो चलिए इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब। तो friends, इसके लिए आपको जो जो भी फाइल्स चाहिए होगी, नोवा लॉन्चर और klwp live wallpaper, इन दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और नोवा लॉन्चर का बैकअप जो klwp है उसका एक प्रीसेट भी आपको मिल जाएगी। सबसे पहले आपको नोवा लॉन्चर को इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद उसमें ये जो बैकअप एंड रीसेट वाला ऑप्शन है वहाँ पे जाना है और रिस्टोर और मैनेज बैकअप पे क्लिक करके आपको ब्राउज पे क्लिक करना है। और वहाँ से आपको ये जो एम्प्टी नोवा बैकअप एक फाइल मिलेगा उसे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे ओके कर देना है, जिससे कि आपका ये जो नोवा लॉन्चर का जो बैकअप है वो आ जाएगा, जो कि एम्प्टी होम स्क्रीन का है। तो अभी उसके बाद आपको klwp live wallpaper को ओपन करना है। लोड प्रीसेट पे क्लिक करके आपको वो फाइल चूज़ करना है जिसका कि लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। ये जो klwp का एक प्रीसेट है, ये वाला क्लासिक फोन्स वॉल्यूम 1.klwp, इस फाइल को आपको चूज़ करना है। इस तरीके का फाइल आपको यहाँ पे एक्सपोर्ट में मिल जाएगा। आपको उसे चूज़ करने के बाद ये जो प्रीसेट है यहाँ पे लोड हो जाएगी। अभी और भी स्टेप्स बाकी है तो आप वीडियो छोड़ के मत जाइए और इस वीडियो को एक लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो यहाँ पे आपको और भी कई सारे चीज़ें करना है। अभी यहाँ पे जो 1 2 3 वगैरह को क्लिक करने पे आपको जो डिफरेंट तरह के एप्लीकेशंस ओपन होते हैं, इस चीज़ को आपको यहाँ पे सेट करना है। इसे आप मैनुअली कर सकते हैं अगर आपके केस में कोई भी नहीं वर्क कर रहा है, जैसे कि 8 पे यूट्यूब या फिर 6 पे इंस्टा, ये सब चीज़ें वर्क कर रहे हैं। अभी अगर आपका कोई भी वर्क नहीं करेगा तो आपको उसे कैसे सिलेक्ट करना है मैं आपको बताने वाला हूँ। और यहाँ पे आप टच करके भी इसे कंट्रोल कर सकते हैं। और थीम्स पे आपको इस तरह की थीम्स मिल जाती हैं, नोकिया, सोनी एरिक्सन, साइमंस, इन सब की आपको थीम मिल जाएगी। और सेटिंग्स में जा कर के आप सिम 1 या फिर 2 दोनों को दिखाना है, ये सब चीज़ें, और ग्रेडियंट केस वगैरह, और लोगो को ऑन या फिर ऑफ भी कर सकते।
यहाँ पे जो नोकिया का दिख रहा था अभी ये वाला, अब इसमें फ़ॉन्ट्स और शैडो इफेक्ट्स वाला जो ऑप्शन है वो अभी इम्प्लीमेंट नहीं किया गया है, वो फ्यूचर में आपको देखने को मिल जाएगी। तो अभी आपको क्या करना है, वापस klwp में जाना है और klwp में आपको यहाँ पे मैं जो चीज़ें आपको दिखा रहा हूँ आपको उनमें से कुछ चीज़ों को सेट करना है अभी अपने अकॉर्डिंग। जैसे कि आपको लॉक ग्रीटिंग पे क्लिक करना है और स्टैक ग्रुप के अंदर मिडिल में जो स्टैक ग्रुप है उसके अंदर आपको और एक स्टैक ग्रुप मिलेगा जिस पे आपको क्लिक करना है और टेक्स्ट को एडिट करके आपको यहाँ पे अपना नाम डाल देना है। जैसे कि मैं इधर मेरे नाम डाल रहा हूँ। तो जैसे कि आप देख सकते हैं अभी इधर मेरा नाम आ गया है। तो इसमें और एक इंटरेस्टिंग चीज़ भी आपको मिल जाती है, जैसे कि आपको इसके साथ म्यूज़िक प्लेयर भी मिल जाता है जो कि बिना कोई दिक्कत के म्यूजिक भी प्ले कर देता है।
Damn, Prevail, you fucking shit up.
तो अभी मैं म्यूज़िक प्लेयर से बैक चला गया होम स्क्रीन में। तो अभी आपको इस कीबोर्ड का जो ये जो सेक्शन है यहाँ पे आना है और आपके फ़ोन में जो भी ऑप्शन वर्क नहीं कर रहा है, जैसे कि मेरे में जो गैलरी है उसे मुझे गूगल फ़ोटोज़ ऐप में अगर सेट करना है तो मैं सिंपली गैलरी पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे 4 में जो गैलरी है उसमें टॉर्च के सेक्शन में जाने के बाद लॉन्च ऐप में जो गैलरी ऐप चूज़ है वहाँ पे मुझे गैलरी के बदले फ़ोटोज़ ऐप को चूज़ करना है। इसे आप रो वाइज एडिट कर सकते हैं और एडिट करने के बाद आपको सेव पे क्लिक करना है। और फिर मैं अभी बैक चले जा रहा हूँ और जैसे कि आप देख सकते हैं हर एक रो के लिए डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। तो इसी तरीके से आप इन्हें एडिट कर सकते हैं। नंबर 2 में मेरा फेसबुक वर्क नहीं कर रहा है क्योंकि मैं फेसबुक लाइट यूज़ करता हूँ। तो अभी आपको यहाँ पे आकर टॉर्च में लॉन्च आपको फेसबुक के जगह उसे लाइट पे चूज़ करना है।
और यहाँ पे आप सेव कर सकते हैं इसे। और उसके बाद अभी पहले अनलॉक करना है अभी इसे इस तरीके से। तो अभी अगर मैं नंबर 2 पे क्लिक करता हूँ तो पहले तो मेरा फेसबुक नहीं खुल रहा था, पर अब जैसे कि मैंने आपके सामने इसे लाइट वाला एप्लीकेशन पे चूज़ कर दिया तो ये अभी प्रॉपरली वर्क कर रहा है। और नंबर 4 पे भी फ़ोटोज़ का जो एप्लीकेशन है वो खुल जा रहा है। तो इस तरीके से आप अपने मुताबिक इसे कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साइड में दिए बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसे यूजफुल टिप्स एंड ट्रिक्स वाले वीडियो आपके लिए लाते रहते हैं।